आज हम लोग बात करेंगे बैक्टीरियल ग्रोथ के बारे में। बैक्टीरिया की ग्रोथ क्या है, पॉइंट हम देख ले रहे हैं। Increase cellular constituent which lead to the rise in cell number. करें बैक्टीरिया का सेलुलर कॉन्स्टिट्यूएंट बढ़ना ही क्या है, बैक्टीरियल ग्रोथ है। Reproduce by the binary fission, bacteria जो होता है बाइनरी फिजन के द्वारा रिप्रोड्यूस की होता है। Which is the form of the asexual reproduction, जो कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का तरीका है बाइनरी फिजन। बाइनरी फिजन के द्वारा बैक्टीरिया ग्रोथ करता है। हम बाइनरी फिजन दिखा दे रहे हैं। देखो बैक्टीरिया सबसे पहले elongate and the DNA duplicate करता है, अपना डीएनए डुप्लीकेट कर लिया। उसके बाद क्या करता है, cell wall and plasma membrane begin to divide. देखो थोड़ा सा खांच बनने लगी, डिवाइड करने लगा। फिर लास्ट में क्या होता है, एक बीच में क्रॉस वाल बन जाती है। उसके बाद क्या होता है, दोनों सेल एक दूसरे से अलग हो जाती हैं, यानी एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बन गया। This is called binary fission. Okay, mainly अभी पढ़ेंगे हम ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया। ये तो ये भी है ग्रोथ ऑफ बैक्टीरिया। बैक्टीरिया एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बन रहा है, दिस इज द ग्रोथ। अब हम ग्रोथ के फेज पढ़ेंगे, जैसे इससे हम बात करेंगे ग्रोथ कर्व के बारे में। Increase in the cell number of number or growth in population studied by the growth curve. करें बैक्टीरिया के सेल नंबर बढ़ना या बैक्टीरिया की पॉपुलेशन इंक्रीज करना, हम इसको ग्रोथ कर्व के द्वारा जानेंगे। If bacteria count are made at the internal sorry if bacterial count are made at interval with the time then the growth curve is obtain. करें अगर बैक्टीरिया के काउंट को हम टाइम के साथ एक ग्राफ बनाएँ तो उसी ग्राफ को कहते हैं bacterial growth curve. Curve show the following phase. जो बैक्टीरियल ग्रोथ कर्व है वो चार फेज शो करता है। सबसे पहला फेज होता है इसे कहते हैं लैग फेज, जबकि दूसरा फेज होता है इसे कहते हैं लॉग फेज, तीसरा फेज होता है उसे कहते हैं स्टेशनरी फेज, चौथा फेज होता है उसे कहते हैं डेथ या डिक्लाइन फेज। एक एक फेज हम देखेंगे। यहाँ पे फिगर होना चाहिए, यहाँ पे फिगर, इसको भी हम फिगर दिखाते हैं नीचे बना। सबसे पहला है लैग फेज, लॉग फेज होना चाहिए कि लैग फेज। सबसे पहला होना चाहिए लैग फेज, लॉग हो गया है ना, यहाँ पे होना चाहिए लैग फेज। लैग फेज में क्या होगा, cell do not increase in number but increase in size. करें लैग फेज में क्या होता है, सेल नंबर में इंक्रीज नहीं करती है, वो अपनी साइज को बढ़ाती है जिससे वो डिवाइड कर सके। Cell undergoing a period of the intense metabolic. करें इस पीरियड में, लैग फेज के पीरियड में जो सेल होती है वो बहुत ज़्यादा मेटाबॉलिक रेट बढ़ा लेती है। इंटेंस मेटाबॉलिक मतलब बहुत ज़्यादा मेटाबॉलिक रेट रहता है इसका।
पॉइंट पूरा देख लेना। Cell undergoing a period of intense metabolic activity involving synthesis of enzyme and other various molecule required for divide. करें इस फ़ेज़ में, लैग फ़ेज़ में जो बैक्टीरिया होता है वो डिवीजन के लिए जो एंजाइम रिक्वायर्ड होता है उनका सिंथेसिस करता है और अदर मॉलिक्यूल जो डिवाइडिंग के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं उनका भी सिंथेसिस करता है। जैसे डीएनए को डुप्लीकेट करेगा और बाकी चीज़ों को डबल डबल करेगा तभी तो डिवाइड करेगा। Length of phase depend upon the nature of medium and micro organism का जो लैग फ़ेज़ का जो लेंथ है, जो पीरियड है, वो नेचर ऑफ मीडियम पे डिपेंड करेगा कि वहाँ पे कैसा मीडियम है, और नेचर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड करेगा नहीं कौन सा बैक्टीरिया है। हर बैक्टीरिया के लिए लैग फ़ेज़ अलग अलग होगा। हम दिखा दे रहे हैं कर्व, देखो ये वाला फ़ेज़ क्या है, लैग फ़ेज़ है। ऊपर दिखाया गया है नंबर ऑफ बैक्टीरिया, ये नंबर ऑफ बैक्टीरिया है, ये है टाइम। तो देखो टाइम बढ़ता जा रहा है लेकिन बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता नहीं जा रहा है लैग फ़ेज़ में। ये लैग फ़ेज़ में बैक्टीरिया का नंबर बढ़ेगा नहीं, जबकि बैक्टीरिया का ये साइज बढ़ेगा। ये वह फेज है जिसमें बैक्टीरिया अपना प्रिपरेशन कर रहा है डिवाइडिंग का। जिसे हम लोग पढ़ते थे, हम लोग अपने में पढ़ते थे, जिससे सेल साइकिल में पढ़ते थे इंटरफेज। तो इंटरफेज हम लोगों का क्या था, एक मेटाबॉलिक एक्टिविटी वाला फेज था, जिसमें एस फ़ेज़, एम फ़ेज़, सारा फ़ेज़ था। इसमें क्या होता है, सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव होती थी। तो वही बैक्टीरिया में क्या होता है, लैग फ़ेज़। अब इसके बाद आएगा लॉग फ़ेज़, देख ले रहे हैं हम, लैग फ़ेज़ कंप्लीट हो गया। दूसरा फ़ेज़ है log phase. In this phase cell start dividing. Log phase में क्या होगा, सेल डिवाइड करना स्टार्ट हो जाएगी। It is called the exponential phase, क्योंकि बैक्टीरिया का नंबर एक्सपोनेंशियली बढ़ेगा। देखो क्या होगा, लगातार बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता चला जाएगा, इसे कहेंगे एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हो रहा है। Cellular reproduction is high in this phase. कह सेल का जो रिप्रोडक्शन है, यानी बैक्टीरिया का जो रिप्रोडक्शन है वो हाई होगा इस फेज में। Population is uniform in this phase. अरे इस फेज में पॉपुलेशन लगातार यूनिफॉर्म होंगी, देखो लगातार बढ़ती चली जाएगी, एक यूनिफॉर्म पॉपुलेशन होगी हर एक पॉइंट पे यूनिफॉर्म पॉपुलेशन। ओके, देख ले रहे हैं इसका ग्रोथ कर्व में। देखो क्या होगा, जैसे जैसे टाइम बढ़ता जाएगा वैसे क्या होगा, बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता चला जाएगा। देखो बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता चला जाएगा, तो लॉग फेज में क्या होगा, एक्सपोनेंशियल इंक्रीज होगा बैक्टीरिया के नंबर में। तो मेन फेज यही है डिवीजन की। अब एक मैक्सिमम इंक्रीज के बाद क्या होगा, बैक्टीरिया ग्रुप बैक्टीरिया डिवाइड करना बंद कर देगा, तो उसे कहेंगे स्टेशनरी फेज। देखो टाइम बढ़ता जा रहा है लेकिन बैक्टीरिया का नंबर बढ़ता नहीं जा रहा है, तो इसे कहेंगे स्टेशनरी फेज। देख ले रहे हैं इसको भी पढ़ के।
तीसरा फ़ेज़ हम पढ़ेंगे stationary phase. After exponential growth cell division stop called the stationary phase. करें सेल ग्रोथ के बाद यानी सेल डिवीज़न के बाद एक समय ऐसा आएगा कि सेल का डिवीज़न बंद हो जाएगा, तो उसे कह देंगे स्टेशनरी फ़ेज़, क्योंकि यहाँ पे बैक्टीरिया का नंबर बढ़ नहीं रहा होगा। The number of the daughter cell form in just enough to replace the number of the cell that die. करें the number of cell of daughter cell form is just enough, करें जो अभी तक लॉग फ़ेज़ में सेल बन चुकी है वो इतनी ज़्यादा है कि एक दो सेल अगर डाई भी कर जाए तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यानी सेल का नंबर क्या होता है, कांस्टेंट ही रहता है उस समय। पहले का the number of cell, the number of daughter cell form in is just enough, जो जस्ट अभी फॉर्म हुई इतनी ज़्यादा होती हैं to replace the number of the cell that die, कि जितनी सेल डाई हो चुकी हैं कि उनको रिप्लेस कर दिया जाए। समझ में आ रहा है ना? यहाँ पे हम एक पॉइंट गलत बोल गए हैं, फिर से इस पॉइंट को देख लो। अरे the number of daughter cell form is just enough, करें कि जो इस समय स्टेशनरी फ़ेज़ में बनी, स्टेशनरी फ़ेज़ नहीं लॉग फ़ेज़ में बनी हुई सेल इतनी ज़्यादा मात्रा में होती हैं कि जितनी सेल डाई हो चुकी होती हैं उनको ये रिप्लेस कर देती हैं। ठीक है, अब क्लियर होगा होगा पॉइंट ये, फिर से बता दे रहे हैं एक बार क्योंकि मिस हो गया point. The number of daughter cell is just enough, इस समय फॉर्म हुई डॉटर सेल इतनी ज़्यादा होती हैं कि replace the number of cell that die, जो सेल डाई हो चुकी होती, मर चुकी होती हैं, उनको ये रिप्लेस करने में सक्षम होती हैं। ओके, चौथा फ़ेज़ होता है डिक्लाइन फ़ेज़। एक समय क्या होगा, मैक्सिमम इंक्रीज हो गया, फिर सारी कमी को इन सेलों ने पूरा कर दिया, जो डाई हो चुकी है सारी कमी पूरा कर दिया। फिर क्या होगा, बैक्टीरिया का एक निश्चित लाइफ स्पेन होगा, फिर ये क्या होगा, बैक्टीरिया का डेथ होना स्टार्ट हो जाएगा, तो क्या होगा, नंबर कम होता चला जाएगा, तो इसे कहेंगे डिक्लाइन फ़ेज़। देख ले रहे हैं, देख लो क्या होगा, सबसे पहले नंबर इंक्रीज होगा, हम्म, फिर जो सेल डाई हो चुकी उनको रिप्लेस करते चले गए, ठीक है नहीं, एक स्टेशनरी फ़ेज़ था। फिर क्या हो गया, बैक्टीरिया का निश्चित लाइफ स्पेन होता है, तो उसमें क्या होगा, फिर बैक्टीरिया की डेथ होना स्टार्ट हो गई, तो नंबर घटता चला गया टाइम के साथ। समझ में आया ना, देख रहे हैं डिक्लाइन फ़ेज़ हम लोग। Death or decline phase, population decrease due to the cell death, population लगातार घटती चले जाएगी सेल के डेथ होने की वजह से। This phase is like log phase, ये फ़ेज़ बिल्कुल लॉग फ़ेज़ की तरह होती है, क्योंकि लॉग फ़ेज़ में क्या होता है, पॉपुलेशन लगातार बढ़ती है, जबकि डिक्लाइन फ़ेज़ में क्या होगा, पॉपुलेशन लगातार घटती है। तो कैसी, किस तरीके की है, लॉग फ़ेज़ के तरीके की है।
This phase is like log phase but population decrease, लेकिन इसमें क्या होगा, पॉपुलेशन डिक्रीज करेगा। लॉग फेज में क्या होगा, पॉपुलेशन इंक्रीज करेगा, जबकि डिक्लाइन फेज में पॉपुलेशन डिक्रीज करेगा, लेकिन नेचर दोनों का एक ही जैसा रहेगा लगभग। ग्राफ का जो नेचर है वो एक जैसा रहेगा, but opposite in direction. The duration of this phase is highly variable. ये जो डिक्लाइन फेज का जो ड्यूरेशन है ये बैक्टीरिया टू बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा चेंज होता है। कोई बैक्टीरिया का जो लाइफ स्पैन कम होता है, किसी का ज़्यादा होता है। तो जिसका ज़्यादा होगा वो बहुत देर में डेथ करेगा, जिसका कम होगा वो बहुत जल्दी डेथ कर जाएगा। ठीक है, अब हम लोग अगला पॉइंट पढ़ेंगे factor affecting growth of bacteria. इसको हम अगले वीडियो में बात करेंगे।